हेलो गाइस, तो कुछ दिन पहले मैंने अनबॉक्सिंग की थी Asus VivoBook S series के इस लैपटॉप की, जो कि आप देख सकते हैं मेरे आपके स्क्रीन पे आपको दिख रहा है। लैपटॉप की मैंने अनबॉक्सिंग की थी, तो वहां पे मैंने सारी टेक्निकल स्पेसिफिकेशन जो कि इसके साथ मिलती है उनके बारे में डिस्कस किया था। और ये एक शॉर्ट रिव्यू वीडियो है जिसमें मैं अपना एक्सपीरियंस बताऊंगा। जैसा कि मैंने आपको प्रॉमिस किया था कि 8 से 10 दिन यूज करने के बाद मैं इसको आपको बताऊंगा कि ये किस तरीके से वर्क कर रहा है, कैसे ये चल रहा है। तो इसको मैं पिछले 10 से 15 दिन, 12-15 दिन से इसको यूज कर रहा हूँ। और अगर इसकी मैं अपना पर्सनल व्यू बताऊं तो यहाँ पे जो इसकी डिजाइन है वो मुझे बहुत ही ज्यादा पसंद आई। इनफैक्ट जब भी मैं इसको कहीं लेके जाता हूँ और कोई देखता है तो वो आके ये जरूर पूछता है कि ये कौन सा लैपटॉप है, आपने कहाँ से खरीदा, इसका डिजाइन काफी अच्छा है। तो यानी कि इसका डिजाइन आप देख सकते हैं, जो इसका डिजाइन है काफी अच्छा है। इनफैक्ट यहाँ पीछे आपको अलग से आप इसको देखेंगे, अगर आप इसको बंद करते हैं तो देखिए बिल्कुल क्लियरली बंद हो जाता है। यहाँ पे आपको स्टैंड ज्यादा बड़ी नहीं है और ये अपने आप जैसे ही आप इसको ओपन करते हैं तो यहाँ पे इसी के अंदर से स्टैंड बाहर निकलती है। ये स्टैंड देखिए यहाँ पे आ जाती है। तो इसके जो पीछे का हिस्सा है वो थोड़ा सा ऊपर उठता आता है, यानी कि यहाँ पे जब इसको आप फोल्ड करते हैं तो काफी अच्छा डिजाइन रहता है। यहाँ से आप पावर ऑन कर सकते हैं। तो डिजाइन के मामले में और इसके लुक के मामले में मैं इसको मुझे तो बहुत अच्छा लगता है ये लैपटॉप। तो अगर डिजाइन की बात करें तो ये काफी अच्छा लैपटॉप मुझे डिजाइन के मामले में लगा। अब हम लोग इसकी बात कर लेते हैं। मैं इसको सबसे पहले तो अनलॉक कर लेता हूँ। तो मैंने इसको अनलॉक कर दिया है। अब डिजाइन की बात हो गई, अब मैं बात करते हैं इसके परफॉर्मेंस की। तो परफॉर्मेंस इसकी जनरली मैं ज़्यादा हैवी गेम तो खेलता नहीं हूँ, तो नॉर्मली जनरल यूज के लिए जैसे इंटरनेट सर्फिंग हुई, यूट्यूब हुआ, या फिर आपका नॉर्मल ब्राउजिंग हुई, नॉर्मल आपका एक्सेल पे वर्क हुआ, या आपका जो ऑफिस पे वर्क हुआ, या फिर आपका जीमेल से रिलेटेड वर्क हुआ, यानी कि जो भी आप ऑफिस रिलेटेड या जो नॉर्मल यूजेस के लिए है, मूवीज देखना हुआ, ये सारी चीजों में ये काफी अच्छी स्पीड है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन यहाँ पे हमें मिलती है, जैसे कि मैंने आपको बोला था, यहाँ पे आप देख सकते हैं हमें यहाँ पे SSD भी मिलता है। तो ऑपरेटिंग सिस्टम ऑलरेडी आपकी जो SSD partition है, जो कि फास्ट मेमोरी होती है, एक प्रकार की फास्ट मेमोरी होती है, उसके अंदर है। तो यहाँ पे हमें 256 SSD capacity मिलती है और उसी के अंदर ऑपरेटिंग सिस्टम यूज होता है। तो ये SSD क्या करती है, स्पीड अप कर देती है। तो यहाँ पे बूटिंग टाइम, यानी कि जब आप पहली बार इसको ऑन करते हैं तो या फिर आप जब इसको ऑन करते हो ऑफ होने के बाद, तो काफी जल्दी ऑन हो जाता है। यानी कि उस टाइम आपका, अगर आप कोई ऐसा काम करते हैं जहां आपको बार बार सिस्टम को बंद करके कहीं जाना होता है या फिर बार बार ऑन करना होता है, तो जनरली सिस्टम बहुत ज्यादा टाइम ले लेते हैं ऑन होने में। और फिर उसके बाद हम लोग पासवर्ड डालते हैं, वेरिफिकेशन काफी मतलब ज्यादा टाइम ले लेता है। लेकिन ये काफी जल्दी लोड हो जाता है, काफी जल्दी ऑन हो जाता है। तो यहाँ पे SSD का आपको यहाँ फायदा हो सकता है। लेकिन अगर आप बात करें ओवरऑल परफॉर्मेंस की, तो जिस तरीके से यहाँ पे 256 GB की हमें SSD मिली थी, मुझे लगा था कि ये बहुत ही ज्यादा फास्ट चलेगा, उतना ज्यादा फास्ट नहीं है। लेकिन हाँ, अगर आप बूटिंग टाइम की बात करें यानी कि सिस्टम को ऑन करने की बात करें तो बहुत ही फास्ट ऑन होता है और बाकी परफॉर्मेंस भी इसकी ठीक है। लेकिन जैसा कि मुझे उम्मीद थी कि 256 SSD मिल रही है तो सारी परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छी होंगी, तो बहुत अच्छी तो नहीं लेकिन हाँ अच्छी परफॉर्मेंस है। तो यहाँ पे मैं इसको ना तो बुरा कहूंगा ना अच्छा कहूंगा, यहाँ पे मैं सेटिस्फाई हूँ इसकी परफॉर्मेंस से। तो परफॉर्मेंस भी इसकी ठीक है जिस प्राइस पे मैंने इसको परचेज किया है। अगर इसकी बैटरी बैकअप की बात करें तो यहाँ पे जो आपको डॉक्यूमेंटेशन मिलता है उसमें आपको बताया जाता है कि यहाँ पे 6 घंटे के आसपास इसकी बैटरी बैकअप है, यानी कि आप इसको 6 घंटे तक यूज कर सकते हैं। तो ये डिपेंड करता है आप किस तरीके से यूज कर रहे हैं, 6 घंटे से ज्यादा भी यूज कर सकते हैं। जैसे अभी मैं आप देख सकते हैं कि यहाँ पे बैटरी बैकअप आपको दिखा रहा है, यहाँ 8 घंटे का दिखा रहा है, 80% के आसपास है, और 8 घंटे का यहाँ पे टाइम दिखा रहा है कि 8 घंटे ये चल सकता है। अगर आप जिस तरह से मैं यूज कर रहा हूँ नॉर्मली कॉपी पेस्ट करना है, कोई ईमेल वगैरह भेजना है, या फिर आपको कोई वीडियो प्ले करना है, इस तरह से आप यूज करेंगे तो आपको 6 से 8 घंटे के बीच का आपको बैकअप आसानी से मिल जाता है। इनफैक्ट मैं यूज करता हूं उसको तो मुझे तो याद ही नहीं रहता है मैंने कब चार्ज करना है कब नहीं करना है। दिन भर मैं यूज करता हूं, जितना मुझे जरूरत होती है मैं शाम को आके चार्ज कर लेता हूँ। शाम को तब चार्ज करता हूँ जब मुझे नोटिफिकेशन आती है कि बैटरी हमारी कम हो रही है। तो यहाँ पे चार्ज बैटरी बैकअप काफी अच्छा है। हाँ, अगर आप बहुत हैवी गेम खेल रहे हैं तो डेफिनेटली ज्यादा बैटरी कंज्यूम होगी और ये आपको 4 से 5 घंटे का बैकअप या 5 से 6 घंटे का बैकअप आपको देगा। बट नॉर्मली आपको ये जो इसमें लिखा हुआ है अप टू 6 घंटे, तो 6 घंटे के से ज़्यादा भी बैकअप आपको देता है। तो बैटरी बैकअप के मामले में ये काफ़ी अच्छा लैपटॉप है। 6 घंटे इसमें लिखा हुआ है तो 6 घंटे बैटरी बैकअप मिलता है। लेकिन अगर आप बहुत ज़्यादा हैवी गेम जैसे पबजी जैसे गेम खेल रहे हैं तो आपको 4 या 5 घंटे का बैकअप टाइम देखने को मिलेगा, जो कि काफ़ी अच्छा है। 4 या 5 घंटे भी अगर आपको पबजी जैसे हैवी गेम में मिल रहा है तो काफ़ी अच्छा है। अब इसकी बात कर लेते हैं, यहाँ पे जो इसकी इंटरनल स्पीड काफ़ी अच्छी, डिजाइन काफ़ी अच्छी है। और अगर आप चाहें तो इसको दूसरा ऑपरेटिंग सिस्टम भी यूज कर सकते हैं, जैसे विंडोज 10 में इनबिल्ट मिलता है, पहले से आता है। तो यहाँ पे SSD में ऑपरेटिंग सिस्टम है, इसीलिए इसकी बूटिंग डिवाइस या बूटिंग स्पीड जो है बढ़ जाती है। अब यहाँ पे चार्जर, यहाँ पे इस तरह के चार्जर का डिजाइन भी मुझे काफ़ी अच्छा लगा। हालांकि आजकल सारे कंपनी वाले चार्जर इसी तरह की डिजाइन बना रहे हैं। पहले काफ़ी हैवी चार्जर आते थे, काफ़ी बड़े भारी चार्जर, लंबे लंबे चार्जर आते थे, लेकिन इसकी डिजाइन काफ़ी अच्छी लगी। हालांकि आजकल सभी लैपटॉप की चार्जर की डिजाइन लगभग ऐसी ही होती जा रही है। तो चार्जिंग की डिजाइन के बारे में बात करें तो काफ़ी अच्छी थी। यहाँ पे हार्ड डिस्क आपको 1 TB की मिल जाती है, तो यानी कि मेमोरी की भी आपको प्रॉब्लम नहीं होने वाली। तो मैंने इसको प्रोजेक्टर से भी कनेक्ट करके देखा है, प्रोजेक्टर में भी इसकी स्पीड, इनफैक्ट प्रोजेक्टर पे जब मैंने इसको कनेक्ट किया था उसका वीडियो भी यहाँ पे अपलोड आपको चैनल पे मिल जाएगा कि मैंने प्रोजेक्टर की अनबॉक्सिंग भी की थी और साथ में इसको लैपटॉप को प्रोजेक्टर से कनेक्ट करके दिखाया था। तो प्रोजेक्टर यानी कि एक्सटर्नल डिवाइसेस के साथ भी इसकी कनेक्टिविटी काफी अच्छी है। और अगर इसकी USB connectivity की बात करें तो काफी अच्छी स्पीड ये दे देता है। हार्ड डिस्क से आप कनेक्ट कर रहे हैं या फिर आप पेन ड्राइव से कनेक्ट कर रहे हैं तो यहाँ पे चूंकि आपको 3.1 का जो USB port मिलता है एक और दो 2.0 के USB port मिलते हैं, तो अगर 3.1 USB port से आप कनेक्ट करते हैं तो अच्छी स्पीड आपको देखने को मिल जाएगी कॉपी पेस्ट या कोई भी डाटा ट्रांसफर करने के लिए। HDMI cable से प्रोजेक्टर वगैरह से कनेक्ट करते हैं तो काफी अच्छी स्पीड आती है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। स्क्रीन रेजोल्यूशन यानी कि डिस्प्ले की बात करें तो काफी अच्छा है। यहाँ पे आपको फुल HD support होता है, 4K वीडियो आप यहाँ पे प्ले कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपकी जो रेजोल्यूशन है यानी कि स्क्रीन है की क्लियरनेस है वो भी काफ़ी अच्छी है। तो कुल मिला के यहाँ पे मैं अगर बात करूँ अब इसको इसका वेट जो है 1.4 kg है, यानी कि 1.5 किलो के आसपास है, तो हैवी भी नहीं है ज़्यादा। तो अब मैं आपको लग रहा होगा मैं तो सिर्फ तारीफ ही किए जा रहा हूँ, तो ऐसा नहीं है, मैं ये सारी बातें बता रहा हूँ अकॉर्डिंग टू the price. तो जैसे कि मैंने इसको परचेज किया था बहुत सारे ऑफर्स या यूँ कहें कि ऑफर लगने के बाद स्पेशल पीरियड में परचेज किया था, तो ये मुझे अराउंड 35-36 थाउजेंड में पड़ा था, यानी कि 36,000 के आसपास पड़ा था। तो उस प्राइस में ये मेरे लिए तो बहुत अच्छा लैपटॉप है। हालांकि इसका जो रेगुलर प्राइस है वो 44,000 है। तो अगर मैं बात करूं 36,000 के हिसाब से, जिस तरह से मैं इसको यूज कर रहा हूं मैं काफी खुश हूं। 36,000 के लैपटॉप मैंने जब खरीदा था तो उस हिसाब से मैं इससे काफी खुश हूं लैपटॉप से। लेकिन हाँ, अगर बात करें 44,000 की, तो आपको यहाँ पे मैंने आपको जैसे बताया, यहाँ पे स्पीड में थोड़ी सी जो इनकी स्पीड उतनी अच्छी नहीं दे पा रहा है अगर आप गेम वगैरह खेलते हैं। हालांकि मैंने गेम पर्पज के लिए तो लिया नहीं था, तो ये सारी जो स्पेसिफिकेशन बताया मैंने प्राइस के अकॉर्डिंग बताया, जो कि आपको अगर 40,000 से नीचे ये लैपटॉप मिल रहा है तो मैं कहूंगा कि आपको जरूर परचेस करना चाहिए। अगर 40,000 से ऊपर मिल रहा है तो आपके पास दूसरे ऑप्शंस हैं, तो आप उनको जरूर एक बार कंपेयर कर लें। और यहाँ पे अगर आप बात करें तो यहाँ पे मैं तो इससे सेटिस्फाई हूँ फुली, क्योंकि मुझे 36,000 में मिला था और मुझे लगता है कि 36,000 के लैपटॉप में जो कॉन्फ़िगरेशन मिल रहा है वो काफ़ी ज़्यादा है। और अगर यहाँ पे ग्राफिक्स कार्ड की बात करें तो यहाँ पे ग्राफिक्स कार्ड भी है, जो कि यहाँ पे ग्राफिक्स कार्ड जो हमें मिलता है, तो यहाँ पे हमें ग्राफिक्स प्रोसेसर मिलता है इंटेल का इंटीग्रेटेड UHD 620। तो हालांकि यहाँ पे जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया था कि मैं सारी चीज़ें प्राइस को कंसीडर करते हुए चल रहा हूँ, तो अगर आपको 40,000 के नीचे मिलता है तो फाइनली मैं आपको सजेस्ट करूंगा, अगर 40,000 से नीचे आपको प्रोडक्ट मिलता है तो आपको डेफिनेटली इसको परचेज करना चाहिए अगर आपको जरूरत है तो। अदरवाइज अगर आप 40,000 से ऊपर आपको इस प्राइस है, जैसे कि इसका रेगुलर प्राइस है 44,000 या 40,000 से ऊपर ही रहता है, तो आपको अगर दूसरे ऑप्शन इससे बेटर मिलते हैं तो आप डेफिनेटली उसकी तरफ जा सकते हैं। लेकिन अगर जैसे ही आपको अगर 40,000 से नीचे मिलता है तो आपको ज़्यादा सोचने की जरूरत नहीं, आप इस प्रोडक्ट को परचेज कर सकते हैं। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक कर दीजिए। और मैंने इसको प्रोजेक्टर से भी कनेक्ट किया था, उसका वीडियो भी आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगा, तो आप वहां भी देख सकते हैं इसकी परफॉर्मेंस कैसी है। और अगर कोई सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you for watching.